सिगरेट न पीने वालों को सिगरेट के धुएँ से परेशान होना चाहिए। पिचहत्तर बरस की नलनी सत्यानारायण कहती हैं कि मैं अपनी नाक से सांस नहीं ले सकती, मैं अपने गर्दन के सुराख से सांस लेती हूँ। इस अमल को स्टोमा कहते हैं। नलनी सिगरेट नोशी नहीं करती, लेकिन अपनी शादीशुदा तैंतीस बरसों में वो किसी दूसरे की तंबाकू नोशी के धुएँ का शिकार रहीं। उनके अपने शौहर की मौत के पाँच साल बाद सन 2010 में उनमें कैंसर की तशख़ीस हुई। नलनी, जो जनूबी इंडिया के शहर हैदराबाद में रहती हैं, ने गैर मुल्की नशरियाती इदारे से बात करते हुए बताया कि मेरे शौहर हर वक्त सिगरेट पीते रहते थे। मैं नहीं जानती थी कि इसका मुझ पर भी असर पड़ेगा या मेरे लिए भी इतना ही बुरा होगा। मैं उनकी सेहत के बारे में फ़िक्रमंद थी और उनसे कहती रहती थी वो तंबाकू नोशी छोड़ दें, लेकिन मुझे अंदाज़ा नहीं था कि उन पर मेरी किसी बात का कोई असर हुआ होगा। World health organisation W H O का कहना है कि तंबाकू नोशी से हर साल 80 लाख अफराद हलाक होते हैं। इनमें से 12 लाख तंबाकू पीने वाले लोगों के खारिज होने वाले धुएँ से हलाक हुए। दुनिया भर में मुतअद्दिद अफराद ज़िंदगी कम करने वाली बीमारी में मुब्तला हैं। तंबाकू नोशी के रोकथाम के लिए आलमी दिन के मौके पर हम नलनी जैसे अफराद की कहानियाँ हमारे सामने हैं। ये उन अफराद में से हैं जो ख़ुद तो सिगरेट नोशी नहीं करते, लेकिन अपने साथी के सिगरेट नोशी की आदत के बायस दीगर बीमारियों का शिकार हो जाते हैं। एक दिन नलनी अपनी पहली पोती जनानी को दिलचस्प कहानियाँ सुना रही थी, जब उन्हें एहसास हुआ कि उनकी आवाज़ में खरख्तगी आ गई है। थोड़ी ही देर में वो साफ बोल नहीं पा रही थी। उनका सांस भी फूलने लगा था। उनकी बीमारी की तशख़ीस छाती के कैंसर तौर पर हुई थी। डॉक्टरों ने उनके वोकल कॉर्ड मसल्स और थायराइड्स को हटा दिया। वो बताती हैं कि मैं बोलने की सलाहियत खो बैठी। ये बहुत मायूस कुन था। फिर डॉक्टरों ने मुझे बताया कि मैं अपनी असली आवाज़ दोबारा हासिल नहीं कर पाऊँगी। जनानी अब पंद्रह साल की हैं और उन्हें याद है कि अचानक उनकी बहुत बातें करने वाली दादी के साथ क्या हुआ था। जनानी उस दिन को याद करते हुए कहती है कि जब उनकी दादी में मर्ज़ की तशख़ीस हुई तो उस दौरान वो घर पर मौजूद नहीं थी। ताहम जब उनकी दादी वापस आई तो चार साल नलनी ने देखा कि उनके पेट में ट्यूब्स हैं। हर जगह ट्यूब्स थे। हमें अक्सर अपने घर की सफाई करना पड़ती थी और हमारे साथ एक नर्स रहती थी। मुझे नहीं लगता कि मुझे उस वक्त की संगीनी का एहसास था। मेरे लिए सब कुछ सिर्फ नागवार था। डब्ल्यू एच ओ का इसरार है कि तमाम किस्म के तंबाकू नुकसानदेह हैं और तंबाकू की नुमाइश की कोई महफूज सतह नहीं।
डब्ल्यू एच ओ यूरोपीय ऑफिस में तंबाकू कंट्रोल की टेक्निकल ऑफिसर एंजिला सियोबानो का कहना है कि दूसरे लोगों के छोड़े हुए धुएं में सात हज़ार से ज़्यादा केमिकल होते हैं, जिनमें से सत्तर कैंसर का सबब बनते हैं। तंबाकू नोशी न करने वालों के लिए दूसरों की जानिब से छोड़े गए धुएं से फेफड़ों के कैंसर का ख़तरा बीस से तीस फ़ीसद तक बढ़ जाता है। तंबाकू का धुआं हमारे दिलों की सेहत को भी ख़राब करता है। वो मज़ीद कहती हैं कि एक घंटे से भी कम वक्त तक दूसरे हाथ के धुएं का शिकार होने से दिल की शरियानों की अंदरूनी तह को नुकसान पहुंच सकता है, जिससे दिल का दौरा पड़ने का ख़तरा बढ़ जाता है। अक़वाम मुत्तहिदा के इदारे बराए सेहत का तखमीना है कि दूसरों की तंबाकू नोशी के धुएँ से मुतासर होने वाले अफराद यानी गैर फ़आल तंबाकू नोशी से हर बरस पैंसठ हज़ार बच्चों की मौत वाक़ होती है। किसी दूसरे की तंबाकू के धुएँ से मुतासर होने वाले बच्चों को भी कान में इन्फेक्शन का ख़तरा बढ़ जाता है, जो मुमकिन तौर पर समाअत में कमी और बहरेपन का बायस बनता है। सियोबानो कहती हैं कि बच्चों में सांस की शदीद बीमारी का ख़तरा पचास से सौ फ़ीसद ज़्यादा होता है। साथ ही दमा और अचानक मौत की अलामतों का ख़तरा बढ़ जाता है। डब्ल्यू एच ओ का यह भी इस्तदलाल है कि तंबाकू नोशी करने वालों और तंबाकू नोशी न करने वालों में तंबाकू नोशी पर पाबंदी के मज़बूत हिमायत मौजूद है। सेवबानो कहती हैं कि मुकम्मल तौर पर तंबाकू नोशी से पाक माहौल ही सिगरेट नोशी न करने वालों की सेहत की हिफाजत का वाहिद मौसर तरीका है। तंबाकू से होने वाली अमवात को कम करने में मदद के लिए आलमी कोशिशों ने सन 2005 के फ्रेमवर्क कन्वेंशन बराए तंबाकू कंट्रोल की शक्ल अख्तियार की। अब तक एक सौ बयासी ममालिक इस फ्रेमवर्क पर दस्तखत कर चुके हैं। तंबाकू के ख़िलाफ़ मुहिम चलाने वाले गिरोहों का कहना है कि कुछ ममालिक को अवामी सिगरेट नोशी पर पाबंदी आयद करने के बजाय मज़ीद आगे बढ़ने की ज़रूरत है और कन्वेंशन में शामिल दीगर तजावीज़ पर अमल दरामद करने की ज़रूरत है।